स्वागत है आप सभी का मेरे इस channel the divine power double one double one. तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे अपनी लाइफ में। तो हाजिर हूँ कैंडल वैक्स रीडिंग के साथ। तो आज हम चेक करेंगे आपके पर्सन की सेक्सुअल फीलिंग्स। जी हाँ, उनकी हिडन सेक्सुअल फीलिंग्स आपके लिए क्या है। मुझे इस टॉपिक पे बहुत सी रिक्वेस्ट आती है कि दीस पे आप क्यों नहीं बनाते हो। तो माय डियर, थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन चल रही है वाईटी पे, तो इसलिए मैं डेक भी नहीं इतना यूज़ कर रही हूँ आजकल, एंड सो इसलिए ठीक है। तो चलें आपकी फरमाइश पे आज हम उनकी देखेंगे सेक्सुअल डिज़ायर आपको लेकर क्या है, वो कैसे फैंटेसाइज करते हैं जब भी वो आपके बारे में सोचते हैं। तो जैसे ही मैं कैंडल लाइट करूँगी, आपने अपने पर्सन के साथ, अगर आपने उनके साथ ऐसा कोई पल बिताया है जिसमें उन्होंने आपको हक करी है, आपको किस करा है, टाइट से अपनी बाहों में होल्ड करा है एंड आपने उनकी सांसों को, उनकी एनर्जी को फील किया है, उस पल को ना बस आपने याद करना है। क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं उनकी एनर्जी को अच्छे से कैच कर पाऊँ और अच्छे से उनका एक्सरे कर पाऊँ, ठीक है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो आपने लेना है अपने पर्सन का नाम तीन बार, अपने नाम के साथ पॉजिटिव रहना है, खुश रहना है, खुश होकर इस रीडिंग को देखना है एंड इंजॉय करना है। रीडिंग पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना है एंड कोशिश कीजिएगा वीडियो को शेयर करने का, ठीक है। अगर आप आए हो चैनल पे पहली बार, आपकी आंखों के सामने ये रीडिंग आई है तो आपके लिए ये उस समय का मैसेज हो सकता है। तो देखिए इस फ्लेम की ओर, याद कीजिए उन पलों को, डीप ब्रीथ कर लीजिए। अपने पर्सन की पिक्चर को भी निकाल सकते हो, जो कि मुझे नहीं लगता ज़रूरत है, क्योंकि वो तो आंखों में बसे हैं, सांसों में बसे हैं, आपकी रूह में बसे हैं। तो चले हम पूछते हैं अपने यूनिवर्स से। तो यूनिवर्स, इस समय मेरे व्यूअर्स जिस भी पर्सन के बारे में सोचते हुए मुस्कुरा रहे हैं, उनकी पॉजिटिव एनर्जी को फील कर रहे हैं, तो यूनिवर्स बताइए उनके पार्टनर की रोमांटिक फीलिंग्स या डीप डिज़ायर या सेक्सुअली वो मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोचते हैं, ऐसा क्या है जो उन्होंने आज तक मेरे व्यूअर्स को नहीं बताया है। तो प्लीज़ गाइड कीजिएगा ताकि मैं उनको ये मैसेज उन तक पहुंचा सकूं। आर्कएंजल माइकल, हे शिव शक्ति, हे भोलेनाथ, सही गाइड करिएगा। प्लीज़ स्पिरिट्स डिवाइन मैसेज दीजिएगा कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की desire, sexual desire, deep thoughts जो उनके दिल में किसी कोने में छुपे हुए हैं, वो क्या है। क्योंकि आपसे तो कोई कुछ भी नहीं छुपा सकता, आप तो सब जानते हो, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। तो प्लीज़ गाइड कीजिएगा, वो हमसे तो छुपा सकते हैं लेकिन आपसे नहीं। चलें स्टार्ट करते हैं। ओके ओके जी, हम्म। पहले ही एक हार्ट बना है छोटा सा। यस, नंबर वन बना है यहाँ पे। हम्म। आपके पर्सन आपको लेकर बहुत सोचते हैं, ख़ास तौर पर नाइट टाइम पे इनकी जो फीलिंग्स हैं वो बहुत बढ़ जाती हैं। वो आपको ना अपना मानते हैं, आप पे अपना हक चाहते हैं एंड ऐसा भी है कि वो आप पर अपना हक जताते भी होंगे। लेटर एल बना है एंड नंबर सेवन बना है एंड यहाँ पे एक कपल इस तरह से कुछ बना है जैसे आपस में वो किस कर रहे हैं और एक हार्ट बना है। थर्ड पार्टी सिचुएशन है आप दोनों के बीच में, जो मैं हमेशा बताती हूँ कि थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है। इनकी फैमिली हो सकती है, इनके फ्रेंड्स हो सकते हैं, इनका काम भी हो सकता है, इनकी ईगो हो सकती है एंड हो सकता है कि इनका कोई लव पार्टनर हो। मे बी मेरे कुछ व्यूअर्स ये सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगा। मेरे कुछ व्यूअर्स किसी यस वी बना है, मैरिड के साथ डील कर रहे हैं, तो जिसके कारण वो आपको अपने जो फीलिंग्स हैं वो ज़्यादा बताते नहीं हैं। लेटर टी बना है। ओके, आपके पर्सन आपके साथ बहुत क्लोज़ आना चाहते हैं, उनको बहुत अच्छा लगता है आपके क्लोज़ आना, आपसे प्यार करना, आपको किस करना, आपको गले लगाना, लेकिन ये फीलिंग्स वो आपको बताते नहीं हैं। आपके पर्सन आपको लेकर सोचते बहुत कुछ हैं बट अपनी फीलिंग्स को, ख़ास तौर पे अपनी सेक्सुअल फीलिंग्स को हाइड करते हैं। आप भी कई बार समझ नहीं पाते हो कि मेरे इस व्यक्ति के अंदर आखिर चल क्या रहा है। यहाँ मुझे कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन आपके साथ बहुत सी माइंड गेम भी खेलते हैं एंड उनको बहुत अच्छा लगता है आपको तड़पाना। हम्म, उनको बहुत मज़ा आता है कि आप तड़पो, आप उनको मिस करो। इसलिए वो पता क्या करते होंगे, वो ट्वेंटी फोर सेवन आपके बारे में सोचते तो हैं, लेकिन साथ में आपको मजबूर कर देते हैं कि ट्वेंटी फोर सेवन आप भी उनके बारे में सोचो, आप भी उनकी फीलिंग्स को जानने के लिए तड़पो। लेटर एस बना है। ओके, यहाँ पे ना एक रैबिट बना है, रैबिट, आई होप आपको दिखे। यहाँ पे लेटर एस बना है, बहुत क्लियर है। हो सकता है आपका नाम स्टार्ट होता हो एस से ही आपके पार्टनर का, एंड एस के साथ ही एक रैबिट बना है। तो आपके पर्सन के अंदर एक ऐसी नॉटी वाली फीलिंग्स हैं जो कि बहुत मचलती हैं। लेटर वी बना है।
आपके पर्सन आपके साथ जब कांटेक्ट में होंगे तो आपके साथ कुछ ऐसी बातें स्टार्ट करते होंगे और बीच में ही उसको छोड़ देते होंगे एंड then उसके बाद आपको देते होंगे साइलेंट ट्रीटमेंट, और आप दिन रात ये सोचते हो कि आखिर ये इसने ऐसा क्यों किया, ये अपना कुछ बताने वाला था या बताने वाली थी, तो ये एकदम से चुप क्यों हो गई, ये ऐसे क्यों करता है क्यों, और आप डेस्परेट हो जाते हो कि ये कुछ तो कहने वाला था, ये कुछ तो बोलने वाला था, मुझे अपनी फीलिंग्स बताने वाला था। लेटर वी बना है। हम्म, बहुत पैशनेट है यहाँ पे, मुझे साफ इनकी फीलिंग्स नज़र आ रही है। इनकी एनर्जी में जो इस समय है वो आपको लेकर बहुत पैशनेट है, ख़ास तौर पर रात को ये ना चाहते हैं आप इनके साथ इनके बेड पे हों। ये जब आपको देखते हैं तो बस इनकी नज़र आप पर ही टिक जाती है, चाहे ये मेल है चाहे ये फीमेल है, ये रोक नहीं पाते हैं अपने आप को। लेटर एम बना है, आई होप आपको दिखे, लेटर एम है, ये लेटर एस है। आपके पर्सन को बहुत मज़ा आता है आपको तड़पाने में, ठीक है, आपको लेकर बहुत पॉजेसिव है। वो चाहते हैं कि ट्वेंटी फोर सेवन आप उनको याद करो, आप एक पल भी उनसे उनको भूलो मत। तो वो ये क्या करते हैं, आपसे बात स्टार्ट करते हैं और बीच में ही बात को रोक कर गायब हो जाते हैं। तो जिससे ना आप डेस्परेट रहते हो, आप मैसेज करते रहते हो, अरे क्या बोल रहे थे, क्या कहना है, जल्दी से बताओ, मुझसे बात करो। नंबर सेवन बना है तो सेवन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड लेटर एल बना है। यहाँ मुझे इस तरह से दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर चाहते हैं कि जब आप उनके सामने हो तो चाहे आप उनके सामने नेक्ड हो, लेकिन दूसरों के सामने आपको एकदम अपने आप को कवर रखना है। इनके मन की डिज़ायर है कि वो नहीं चाहते हैं कि आपकी बॉडी को कोई और देखे। हम्म, ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते हैं कि आपकी बॉडी को कोई और देखे। ये चाहते हैं कि इस बॉडी पे, इस रूह पे, इस जिस्म पे सिर्फ मेरा हक है, इन सांसों पे मेरा हक है। वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते हैं। अगर आप स्लीवलेस भी कुछ डाल लेते हो ना तो वो भी इनसे बर्दाश्त नहीं होता है। ये चाहते हैं कि जब आप इनके पास आते हो या मिलने आते हो तो तब तो चलता है, लेकिन जब आप इनसे मिलने से पहले भी अपने आप को कवर करके आओ और कुछ शर्ट वगैरह डाल लो, और जब आप इनसे मिलो तो वो भी उतार दो। ये कुछ इस तरह की फीलिंग है इनकी। यस, ज़ीरो बना है एंड लगता है कि आपके पर्सन आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, आपके हर एक बॉडी पार्ट को किस करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। इनकी बहुत बड़ी डिज़ायर है, क्योंकि हो सकता है कि जब भी आप मिलते हो तो बहुत जल्दी जल्दी में मिलते हो और इनकी, और जब भी आपसे मिल के जाते हो तो थोड़ा सा निराश हो जाते हैं कि यार मुझे ना उसको छूना था, मुझे उसको अपनी बाहों में लेना था, कुछ और पल, कुछ और देर, मुझे उसकी स्किन को फील करना था। इनकी बहुत डिज़ायर है आपके साथ इंटीमेट होने की। यस, ये आपके साथ सेक्सुअल रिलेशन चाहते हैं।
हम्म, ये आपको अपने साथ बेड पर देखना चाहते हैं। ये ना थोड़ा सा हो सकते हैं फिल्मी टाइप, मूवीज़ का इनको बहुत असर रहता है। अगर ये कोई सॉन्ग भी सुन, ये जो पानी, ये पता क्या है, इनके इमोशंस बहुत हाई हैं। आप कभी नोटिस करना, जब आपके इमोशंस हाई होते होंगे तो ये देखो ये एस बना है, तो कई बार आप जब आप अपने पीने के लिए पानी भरते होंगे ना तो वो गिलास में से पानी छलक जाता होगा। तो आपके पर्सन के यहाँ पे मुझे लग रहा है कि उनके इमोशंस बहुत हाई हैं। ये फर्स्ट टाइम हुआ है, ये क्या हो गया? हम्म, सॉरी गाइस, <clears throat> क्योंकि यहाँ मैं ना बहुत हैवी एनर्जी फील कर रही हूँ। ये ना बहुत डेस्परेट है आपके साथ इन्वॉल्व होने के लिए। ये चाह ये चाहते हैं जैसे कि फिल्मों में होता है ना कि बाहों में उठाना और बाथ टब में साथ में शावर लेना, कुछ ऐसा ना इनके मन की डिज़ायर है। इनका बहुत मन है कि ये आपको अपनी बाहों में उठाकर बाथ टब में लेके जाएं। ये आपके साथ बात करना चाहते हैं, आपकी बॉडी पे खुद साबुन लगाना चाहते हैं एंड आपकी हर एक बॉडी पार्ट को जो एक सॉफ्टनेस होती है ना उसको फील करना चाहते हैं, आपकी स्किन को टच करना चाहते हैं। इनके अंदर ना बहुत सी डिज़ायर है। मे बी ये चाहते हैं कि उस समय ये आपको अपनी बाहों में उठाकर टब में डालें एंड आपकी हर एक पार्ट को अच्छे से अपने हाथों से धोएं या साफ़ करें या साबुन लगाएं। कुछ इस तरह से फीलिंग मुझे यहाँ पे उनकी कैच हो रही है। यस, ये आपको विदाउट क्लोथ्स देखना चाहते हैं, ये आपको नेक देखना चाहते हैं। इनको आपका चेस्ट एरिया बहुत पसंद होगा, बहुत फैंटेसाइज करते हैं, ये आपको एडोर करना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि जब आप पानी में हो तो ये आपको किस करें, पैरों से स्टार्ट करेंगे और आपके माथे तक जाएंगे। ये आपके बेली बटन पे किस करना चाहते हैं, लिक करना चाहते हैं अपनी टंग के साथ, आ, मतलब बेली बटन से, आ, बेली बटन पे अपनी टंग के साथ कुछ लिखना चाहते हैं। यस, इन्होंने कुछ ऐसा कोई कुछ देखा है जो वो सब आप पर ट्राई करना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि आप खुद इनके क्लोथ्स रिमूव करो और ये भी आपके क्लोथ्स को रिमूव करें और आप दोनों साथ में शावर लो और उस जब वो पानी गिरे ना तो उस पानी को ये जैसे आपकी चेस्ट एरिया से पानी गिरेगा तो ये उसको लेना चाहते हैं, उस पानी को पीना चाहते हैं एंड चखना चाहते हैं, टेस्ट देखना चाहते हैं कि आपकी बॉडी का, आपकी स्किन का टेस्ट कैसा है। मतलब कोई ये आपको बोलेंगे कि कुछ परफ्यूम वगैरह नहीं लगाना है, कुछ ऐसा नहीं लेना है, क्योंकि ये आते हैं आपकी खुशबू को आपकी खुशबू लेना चाहते हैं कि आपकी जिस्म की खुशबू कैसी है। हम्म, ये इनके ना बहुत डीप डिज़ायर आज निकल के आई है और आप ऐसे ही परेशान रहते हो। परेशान नहीं होना है, आपके पर्सन के मन में आपके साथ बहुत कुछ करने की चाह है एंड ये सोच रहे हैं कि कब हमारी शादी होगी एंड कब मैं इसको प्यार करूँगा एंड कब ये मेरे साथ होगी, मेरे बेड पे होगी। ये चाहते हैं कि जब ये आंखें खोलें और आप इनके साथ हों एंड रात को ये चाहते हैं कि आप दोनों ही नेक्ड एक साथ एक दूसरे की बाहों में हों। नेक बाइट करना चाहते हैं एंड आपके बालों के साथ खेलना चाहते हैं। मे बी हो सकता है कि मेरे कुछ जो व्यूवर्स हैं, जो फीमेल्स हैं, उनके बाल लंबे हो सकते हैं, तो इनके आपके आ, इनको आपके बाल बहुत पसंद हैं। लेटर वी फिर से बना है, एम बना है, हार्ट बना है, यहाँ पे दो हार्ट साथ में बने हैं एंड यस यहाँ पे ना लिप्स बने हैं एंड ये आपको किस करना चाहते हैं एंड आप, आपके लिप पे बाइट करना चाहते हैं। यस, बहुत पैशनेट इनकी एनर्जी है, बहुत इनके इमोशंस हाई हैं, तभी ये पानी उछल कर बाहर गिरा है। मैंने ऐसे ही रखा है एंड ये कैसे फ्लिप करा है I don't know ये कैसे हुआ, ये पहली बार हुआ है। वो सॉन्ग है ना, ऐसा पहली बार हुआ है। <laughs> सत्रह अठारह सालों में ये सॉन्ग सुन लेना, पता नहीं कैसे माइंड में आ गया। ये आपकी बॉडी पे ना कुछ निशान भी छोड़ना चाहते हैं कि मैं इसको यहाँ पे भी काटूंगा, इसको नेक पे भी काटूंगा, इसके पैर पे भी काटूंगा, हाथ पे भी काटूंगा और लिप पे तो काटूंगा ही काटूंगा और नील देखना चाहते हैं आपकी बॉडी पे। यस, बहुत मतलब ये नहीं कि लस्ट दिखाई दे रही है, इनके अंदर बहुत प्यार है, लेकिन ये ना ये सब कुछ जैसे मेरे आपने एनर्जी को देखा होगा कि मैं स्माइल करके इस रीडिंग को कर रही हूँ, तो ये बहुत इनकी इंटेंस फीलिंग्स हैं एंड ये स्माइल करते हुए ये सब कुछ करना चाहते हैं, पॉजिटिव वे में करना चाहते हैं, आपको भरपूर प्यार देना चाहते हैं। एक्चुअली ना ये जब चाहते हैं कि जब आपके साथ ये सेक्स करें तो ये आपके एक्सप्रेशन देखना चाहते हैं कि आप कैसे फील करोगे उस समय, क्योंकि इनको पता नहीं है कि आप क्या चाहते हो और आपको पता नहीं है ये क्या चाहते हैं, ठीक है। तो आप दोनों ही आ, कहीं ना कहीं इनके अंदर एक डर है कि यार मैं उसको सेटिस्फाइड कर पाऊँगा, ये चीज़ें उसको खुश कर पाएंगी, इनको ना डर है, ये आपको खुश करना चाहते हैं एंड दुनिया की पूरी खुशियाँ आपको देना चाहते हैं। यहाँ मुझे नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी फील हो रही है एंड ये सोच रहे हैं कि अगर मैं उसको यहाँ पे बाइट करूँगा तो उसको फील तो नहीं होगा, उसको पेन तो नहीं होगी। अरे भाई पेन तो होगी, लेकिन उस समय की पेन भी अच्छी लगेगी, मीठी लगेगी। तो ये कुछ इस तरह से सोच रहे हैं। यहाँ मुझे ऐसे लग रहा है जो अगर मेल देख रहे हैं तो आपका पार्टनर ना थोड़ा सा शाय हो सकता है, वो शाय हो सकती हैं, वो अपनी फीलिंग्स इतनी जल्दी आपको नहीं बताती होंगी कि वो चाहती होंगी कि आप उनका हाथ पकड़ो, उनको होल्ड करो, उनको किस करो, लेकिन वो ऐसी चीज़ आप में भी नहीं बता पाती हैं क्योंकि उनको ऐसे लगता है कि अरे अरे वो सामने क्या सोचेगा कि ये ऐसा सोच रही है, इसके अंदर इतना गंद भरा है, मतलब कुछ ऐसी उनकी थिंकिंग हो सकती है। लेकिन वो ऐसा चाहती हैं कि आप उनको अगली बार जब आप उनसे मिलोगे ना तो खींच के होल्ड कर लेना, हो सकता है वो नहीं बता पाती हूँ, दूर दूर से बात करती हूँ एंड लेकिन अंदर ही अंदर चाहते हो कि आप उनका हाथ पकड़ो, उनको उनको कम कमर से पकड़ो, उनको होल्ड करो, टाइट वाला होल्ड करो, ठीक है। एंड आपके पार्टनर भी कुछ इस तरह से सोच रहे हैं कि यार मैं इससे पूछूं कि मैं यहाँ पे किस करूं, हिप पे करूं कि मैं नीचे करूं, मैं ऊपर करूं, मैं क्या करूं। तो ये वो भी ना पूछते हुए हिचकिचाते हैं, उनको डर भी लगता है कि अरे ये सामने क्या सोचेगी और बेइज्जती टाइप चीज़ हो जाएगी मेरी, तो मैं इससे क्या ही पूछूं। वो भी कहीं ना कहीं आपसे डरते हैं कि अरे वो गलत नहीं सोच ले, कुछ ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। काफ़ी पैशनेट एनर्जी है, वो आपको अपनी बाहों में लेके जाना चाहते हैं। आपको आ, आपकी उनका ना जो आपको ना हो सकता है कि आपका चेस्ट एरिया थोड़ा हैवी हो सकता है, तो उनको वो चीज़ बहुत पसंद है। तो वो चाहते हैं कि आप नेट में भी हो सकता है इन्होंने नेट में कुछ आपके लिए इनर वेयर्स लेके रखे हैं एंड वो चाहेंगे कि आप उसको डालो और इनके सामने आओ एंड ये चाहेंगे कि उन उस नेट में आपके उस आपके बॉडी पार्ट को देखना, ठीक है। आई होप आप समझ रहे हो, ठीक है। आप दोनों के मन में बहुत सारी डिज़ायर है, लेकिन यहाँ मुझे इस तरह से लग रहा है आप दोनों ही हिचकिचाते हो। आपके पर्सन फोर्टी प्लस हो सकते हैं एंड मुझे कुछ ऐसा भी यहाँ पे लग रहा है कि आप इनसे उम्र में बड़े हो सकते हो। यहाँ पे आ, मुझे कुछ इस तरह से एनर्जी आ रही है कि हो सकता है कि आप दोनों में पाँच से सात साल तक का गैप हो सकता है एज में, एज गैप मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एंड आपके बाल लंबे हो सकते हैं जो फीमेल्स हैं, एंड जो आपके पर्सन हैं उनके बाल ना छोटे हो सकते हैं, उनको ना अपने बालों की भी बड़ी टेंशन रहती होगी। <laughs> यस, बहुत टेंशन रहती है। नंबर सिक्स बना है जो बताता है वीनस को, लग्जीरियस लाइफ को। हो सकता है कि इनका बर्थडे जून में हो सकता है या आपका बर्थडे जून में हो सकता है। एंड ऐसा भी लग रहा है कि आ, इनका नेम इनिशियल जी से स्टार्ट होता होगा, एम से, एस से, एस से जो बना था, एन से, टी से, वी से। ये मतलब नहीं है कि अगर आपका इनिशियल नहीं है तो ये रीडिंग आपके लिए नहीं है, ये एक जर्नल रीडिंग है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आपके पर्सन ना कुछ इस तरह से चाहते हैं कि ऐसे बाथ टब हो और उसमें ढेर सारे फूल हों एंड ये आपको उसमें प्यारे प्यार से रखें एंड फिर आपको जब आप पूरा ये शावर या बाथरूम वाला सीन हो जाए तो ये आप ये चाहते हैं कि मतलब वो आपको पानी के अंदर ही आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं एंड फिर आपको अपनी बाहों में उठाकर ऐसे ही आपको बेड पे लिटाना चाहते हैं। फिर वहाँ पे ये चाहते हैं कि जैसे आफ्टर सेक्स थक से जाते हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि ये उस समय ना आपके हर एक बॉडी पार्ट को प्रेस करें और आपको रिलैक्स करें एंड आपको अपने बेड पे देखें एंड वाइट कलर की शीट हो, बेडशीट हो एंड वहाँ पे ढेर सारे फूल हों एंड पूरा रूम कैंडल के साथ भरा हो, कुछ इस तरह से इनकी डिज़ायर है। कभी बताया है आपको इन्होंने ऐसा? बताना मेरे को। ये आपकी गोद में उठाने का ना मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहा है। इन्होंने उन्हें कोई शायद फिल्म देखी है, ये आपको अपनी गोद में उठाना चाहते हैं एंड चाहते हैं कि आपको अपने ऊपर लेके सोना, मतलब कि ये चाहते हैं कि ये भी नेक्ड हो और आपकी आप भी नेक्ड हो एंड ये आपको अपने ऊपर लेटाएं एंड और आप दोनों एक दूसरे की बाहों में सो जाओ, क्योंकि ये चाहते हैं कि आपका एक एक बॉडी पार्ट इनकी बॉडी के साथ टच करे, आपकी स्किन इनकी स्किन के साथ टच करे। कुछ मुझे यहाँ ऐसी भी एनर्जी फील हो रही है। ये आपको ना ड्यूरिंग सेक्स जज करना चाहते हैं कि आप कैसे फील करोगे, या आपके फेस के एक्सप्रेशन कैसे होंगे, या आपकी उस समय की वॉइस कैसे होगी। एंड पता नहीं फिल्मों में ही दिखाते हैं ये सब, लेकिन ये ना मुझे, मैंने जैसे स्टार्टिंग में बोला ना, इनको मूवीज़ का बहुत इन पे इम्पैक्ट है एंड ये चीज़ वो फील करना चाहते हैं कि अरे उस मूवी में ऐसे दिखाया था तो क्या वो भी ऐसे फील करेगी, क्या उसके मुंह से भी ऐसी आवाज़ आएगी। कुछ इस तरह का सिनेरियो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। अब दोनों का सोल टू सोल कनेक्शन है, तो ये ये आपकी बॉडी के साथ आपकी सोल को भी फील करना चाहते हैं एंड ये चाहते हैं कि जैसे आधी रात में जैसे आप नींद आफ्टर इंटरकोर्स आप थक जाओ, सो जाओ, लेकिन फिर ये चाहते हैं कि आप फिर से खुद आओ उनके पास। ये आपकी तरफ से भी चाहते हैं कि मतलब उसकी तरफ से भी मुझे कुछ रिस्पॉन्स आना चाहिए। ये ये नहीं चाहते हैं कि सिर्फ मैं ही करता जाऊं या मैं ही वो लेट जाए और हम लोग ऐसे कर लें, नहीं, ये चाहते हैं कि आपको भी इस चीज़ को फील करना है एंड इनको ये चाहते हैं कि आप खुद खुद बोलो इनको कि नहीं आ, मुझे फिर से ये चीज़ करनी है या मुझे फिर से इस पल को जीना है। और आपको आई होप आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहती हूँ। ये मतलब ये चाहते हैं कि आ, एक रात में आपकी दो तीन शिफ्ट्स हो जानी चाहिए <laughs> अगर मैं बोलूँ तो, मतलब कि ये बहुत डेस्परेट है कि पहले मैं ऐसे करूँगा, मतलब ये इन्होंने ये भी सोच के रखा हुआ है फर्स्ट फर्स्ट टाइम पे मैं ऐसे करूँगा, सेकंड राउंड में मैं ऐसे करूँगा या करूँगी। ये मत सोचो कि लड़कियाँ नहीं सोचती हैं, वो भी सोचती हैं एंड यस एंड ये मतलब उस पल को ना भरपूर जीना चाहते हैं। इस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के कारण, इस दूरी के कारण आई थिंक आप काफ़ी टाइम आप लोग काफ़ी टाइम से एक दूसरे से मिले नहीं हो, एक दूसरे को टच नहीं किया है, एक दूसरे को फील नहीं किया है। तो ये ऐसे है कि जब भी इनको नाइट टाइम पे आपकी याद आती है तो ये कुछ ऐसी मूवीज़ देखते हैं एंड फिर आपको विजुलाइज़ करते हैं एंड फिर ये ना डे ड्रीमिंग नहीं मैं बोल सकती, नाइट ड्रीमिंग ही बोल सकती हूँ। तो ये फिर ना कुछ फैंटेसाइज विजुलाइज़ करना स्टार्ट कर देते हैं कि यार जब हमारी शादी होगी ना तो मैं ऐसे करूँगा या ऐसे करूँगी, मैं उसको बोलूँगी नहीं, इस पर मैं उसको बोल ही दूँगी कि नहीं मुझे ये चीज़ चाहिए, क्योंकि फिर तो हमारी शादी हो जाएगी ना, फिर क्या, फिर थोड़ा बेइज्जती टाइप कोई चीज़ होगी। कुछ इस तरह से मुझे इनका दिखाई दे रहा है, बहुत डेस्परेट है। यस, आने वाले कुछ दिनों में मुझे ऐसे लग रहा है कि या तो आपको इनके बहुत ड्रीम आ रहे हैं या आने वाले समय में हो सकता है कि आपको जैसे अभी फुल मून आने वाला है तो फुल मून के बाद ना थोड़ा सा इस तरह से होगा कि इनके जो इमोशंस हैं ये काफ़ी सरफेस पे आ जाएंगे। तो आपको इनका नाम बहुत दिख सकता है, आपको इनके ड्रीम्स बहुत आ सकते हैं एंड मे बी हो सकता है आपका, आपको इनका डेट ऑफ बर्थ दिखे बार बार एंड ऐसी कुछ बातें जो इन्होंने बोली हों, I love you, I miss you, I can't live without you, मतलब मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता हूँ, या जो भी ये आपको प्यार से बुलाते हैं। तो कई बार होता है ना, हम रील्स देखते हैं, जो स्क्रॉल करते हैं, तो वो चीज़ें हमारे सामने आ जाती हैं, या ऐसा कोई सॉन्ग आपके सामने आ सकता है, या कुछ ऐसी चीज़ कि जो आप दोनों को पता है, वो चीज़ भी कई बार होता है कि वो आपके सामने आ सकती है, या इनका आने वाले दिनों में आपको कोई मैसेज भी रिसीव हो सकता है। ये कुछ इस तरह से करते होंगे, जब ये आपको बहुत याद करते हैं ना, तो ये क्या करते हैं, ये आपको अनब्लॉक करते हैं, आपका लास्ट सीन देखते हैं, आपकी डीपी देखते हैं और फिर सो जाते हैं एंड स्टेटस देखते हैं। फेसबुक पे भी ये मुझे लग रहा है कि सोशल मीडिया पे भी ये आपको बहुत स्टॉक कर रहे हैं आजकल, क्योंकि जैसे जैसे फुल मून पास आता जाता है तो हमारे इमोशंस हाई होने स्टार्ट हो जाते हैं और आप इस चीज़ को अच्छे से समझते होंगे, आपके मूड स्विंग्स करते होंगे। आपको ना कई बार ऐसे लगता होगा कि यार छोड़ो ये स्यापा, मैं तो इस रिश्ते में आके फंस गई, इसको छोड़ ही देती हूँ। लेकिन दूसरे ही पल आप सोचते होंगे कि नहीं यार मैं तो उससे प्यार करती हूँ, वो भी मुझसे प्यार करता है, क्योंकि आपके अंदर से इंट्यूशन आपको बोलती होगी कि येस वो तुमसे प्यार करता है, ऐसे मत करो, अभी मत छोड़ो, वेट करो। आपके अंदर से आवाज़ आती होगी कि यस तुम्हें अभी वेट करनी है। बहुत बहुत सेक्सुअल उनकी फीलिंग्स हैं, किसिंग बहुत मुझे दिखाई दे रही है। ये एक एक आपके बॉडी पार्ट को किस करना चाहते हैं, जीना चाहते हैं उस पल को, और ये चाहते हैं कि वो समय कब आएगा। बहुत डेस्परेट भी हो, होते हैं। लेकिन यहाँ पे ना मुझे जो थर्ड पार्टी दिखाई दे रही है, हो सकता है कि पहला तो ये मैरिड हो सकते हैं, इनके बच्चे हो सकते हैं, तो जिसके कारण ये अपने फीलिंग्स को बताते नहीं होंगे कि, एंड आपको एक रूखापन इनका देखने को मिलता होगा, तो जिसके कारण आप भी परेशान होते होंगे। ये चाहते होंगे कि ये आपके दिल में इनके लिए थोड़ी सी नफ़रत सी हो जाए और आपको ईजी हो मूव ऑन होना, लेकिन दूसरे ही पल ये बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं कि आप इनसे मूव ऑन हो जाओ। सेकंड सिनेरियो ऐसे दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में मेरे को फैमिली दिख रही है एंड यहाँ पे फीमेल एनर्जी आ रही है, तो मुझे यहाँ पे मदर इशू दिख रहा है कि हो सकता है कि आ, इनके घर वालों को आपके बारे में पता है एंड आप दोनों को सेपरेट किया गया है। थर्ड सिनेरियो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि इन पे काम का बहुत बोझ रहता है, ये मतलब कि इनको काम में भी बहुत पैशनेट है, दिन भर ये डूबे रहते हैं काम में, लेकिन नाइट टाइम इनको आपकी बहुत याद आती है। फिर इनका मन करता है कि देर रात ही आपको कॉल मैसेज करें, आपसे ढेर सारी बातें करें एंड अपने आप को सेटिस्फाइड करें, लेकिन कहीं ना कहीं फिर ये स्टेप बैक ले लेते हैं। यहाँ मुझे ना हीलिंग की ज़रूरत दिख रही है, हार्ट चक्रा इनका ब्लॉक दिख रहा है, थ्रोट चक्रा भी मुझे इनका बंद दिख रहा है। तो आपने क्या करना है, आ, इनको वाइब्रेशन भेजिए, लव वाइब्रेशंस भेजिए, पॉजिटिव बोलिए, पॉजिटिव अफर्मेशंस बोलिए, ठीक है, तो वो थोड़ा सा ओपन होंगे आपके साथ, वो ये ओपन होना चाहते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा है। यहाँ पे ब्लैक मैजिक भी दिख रहा है मुझे कि इनको ब्लॉक करा गया है कि ये आपकी तरफ आए नहीं। ये सोचते ज़रूर हैं स्टेप लेने के बारे में, लेकिन आपके बारे में जब भी आपके पास आने के बारे में जैसे ही स्टेप लेते हैं तो एकदम से इनको ऐसे लगता है कि कोई इनको खींच लेता है। कुछ इस तरह का भी सिनेरियो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, क्योंकि एक जर्नल रीडिंग है तो बहुत से मैसेज मैं यहाँ पे रिसीव कर रही हूँ। एंड ऐसा भी दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में कुछ ऐसा झगड़ा हुआ है जिसके कारण फिर ये इनके माइंड में रात भर तो ये आपको मतलब कि तकिए की जान निकालते होंगे एंड फिर सुबह उठते ही मैं क्यों फ़ोन करूँ, मैं क्यों बात करूँ, झगड़ा तो उसने किया था, उसको जो सॉरी बोलनी चाहिए, ठीक है, मैं क्यों सॉरी बोलूँ। कुछ ऐसा भी ईगो में, ईगो का भी सीन मुझे दिखाई दे रहा है इनका है। तो आप इस एनर्जी को क्लेम करने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं चाहती हूँ कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आपकी लाइक इस वीडियो को मिले ताकि आप इस एनर्जी को अपनी तरफ खींच सको, ठीक है, मैनिफेस्ट कर सको। यहाँ पे मुझे कुछ इस तरह से लग रहा है इनका फेवरेट कलर ब्लैक या वाइट हो सकता है। एंड इस रीडिंग को सुनते हुए अभी किसी ने या तो येलो कलर डाल रखा है या येलो कलर का कुछ आसपास है, कुछ इस तरह का भी दिखाई दे रहा है। मे बी यस, हाँ, कुछ येलो कलर की वॉल है शायद, या कुछ सन की पिक्चर, सेवन हॉर्स की पिक्चर भी मुझे यहाँ पे अभी रिफ्लेक्ट हुई है। तो अगर ऐसा कुछ है तो यस डेफिनेटली आपके पर्सन आपसे यही चाहते हैं। एंड जब आप दोनों का मिलन होगा ना तो बस आपको तो वो तोड़ देने वाले हैं। तो रेडी हो जाओ, अच्छी डाइट वाइट लेनी स्टार्ट कर दो, पार्लर जाना स्टार्ट कर दो, वैक्सिंग वगैरह करवा लो, क्योंकि वो पैरों से स्टार्ट होंगे और आपके सर तक जाएंगे। सर के बाल नहीं करवाने हैं, पैरों पे हैं तो वहाँ पे हटवा दो, लेग्स क्लीन करवा करवा लो। तो आप ना अपने आप पे ध्यान रखो। नंबर सिक्स का ये भी मतलब होता है कि आपको अपने आप को खूबसूरत रखना है, ठीक है। अब जितना आप अपने आप को खूबसूरत रखोगे, अपने आप को मेंटेन करके रखोगे, उतने ही आपके पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। आप ये मत सोचो कि मुझे अरे वो क्या मुझे देख तो रहा नहीं, मैं किसके लिए तैयार हूँ। नहीं, आप ये सोचो, आपने ये सोच के अपने आप को रेडी रखना है कि यस वो अभी आने वाला है, वो कल उसने आ जाना है और मुझे रेडी होना है। ये जैसे जैसे आप ये अफर्मेशन बोलोगे कि यस मैं आज पार्लर जा रही हूँ, यार उसने कल मिलने आना है, तो इससे ये नहीं कि आप सुबह बोल रहे हो शाम तक आप लो हो रहे हो, नहीं, आपने बार बार इस चीज़ को बोलना है कि यार वो आ रहा है, मुझे जाना है एंड मुझे रेडी रहना है। अच्छे अच्छे कपड़े डालो, जिम ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, अपनी हेल्थ का ध्यान रख सकते हो, हेल्दी डाइट खा सकते हो। तो आपने क्या करना है, इस एनर्जी को क्लेम करते हुए वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, तो जल्द, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे लोगों तक पहुँचे। And thank you so much जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया, मेरे चैनल को, आ, मेरे चैनल में आए आप लोग। Thank you, thank you, thank you so much. मेरी इस प्यारी सी क्यूट सी फैमिली का हिस्सा बने। तो I hope आपको ये भी वीडियो पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो जल्दी से इसको लाइक कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, बहुत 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 सारे प्यार के साथ। Bye, take care, love you all.